अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। जम्मू एंड कश्मीर में एक एग्ज़ाम लिया जाता है कॉलेजेस एडमिशन के नाम पे। तो यहाँ पे आपने कभी सुना है कि जिसके एस्पेरेंट्स कम है और सीट्स ज़्यादा है उसका एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है? नहीं होता है। रूल्स के मुताबिक जिसके एस्पेरेंट्स कम होंगे, सीट्स ज़्यादा होंगे, उसका एंट्रेंस कंडक्ट नहीं होता है। डिग्री कॉलेजेस एस्टेब्लिश करने का क्या मकसद था? न्यूली डिग्री कॉलेजेस एस्टेब्लिश करने का यही मकसद था कि जो फार फ्लंग एरियाज़ के स्टूडेंट्स हैं उनको हम जो है अपने एरिया में जो है कॉलेज एस्टेब्लिश करेंगे वहाँ पे, ताकि उनको ज़्यादा सफ़र नहीं करना पड़े अपने स्टडी के लिए। बट यहाँ पे जब से ये exam system, entrance exam system colleges में लाया गया है, इससे यहाँ पे कहीं का भी स्टूडेंट अब किसी भी कॉलेज में जा सकता है, जिससे न्यूली एस्टेब्लिश करने जो कॉलेजेस एस्टेब्लिश करे गए हैं उनका कोई मकसद ही नहीं रहा। उनका हक जो था वो नज़दीकी एरियाज़ में जो स्टूडेंट्स थे उनका था। बट यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा, पिछले साल भी लगभग यहाँ पे 80,000 कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया था CUET UG exam में, बट एस्पिरेंट्स जो फिर शामिल हुए थे एग्ज़ाम में वो हुए थे 60,000 के आसपास। मतलब बहुत ही कम तादाद है सीट्स के मुकाबले। सीट्स की अगर हम बात करेंगे तो जम्मू एंड कश्मीर में 120 डिग्री कॉलेजेस है, जिसमें जो है सबसे छोटे जो कॉलेजेस है, जो न्यूली एस्टेब्लिश कॉलेजेस है, उनमें 600-500 की कैपेसिटी है। तो जो बड़े बड़े कॉलेजेस है उनमें 1500-1800 के कैपेसिटी है, सीट्स है। बट यहाँ पे लगभग वन लाख प्लस सीट्स है Jammu and Kashmir degree colleges में। बट जो CUET UG aspirants है, जो कॉलेजेस में फिर एडमिशन लेते हैं ट्वेल्थ के बाद, वो खाली अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार होते हैं। तो यहाँ पे ये पहली बार ऐसा हो रहा है किसी एग्ज़ाम में, किसी एंट्रेंस एग्ज़ाम में, जिसमें एस्पिरेंट्स कम है और एंट्रेंस एस्पिरेंट्स कम है और सीट्स ज़्यादा है, बट स्टूडेंट्स से पैसे लिए जा रहे हैं, चौदह सौ पंद्रह सौ लिए जा रहे हैं, स्टूडेंट्स के जेबें काटे जा रहे हैं। मतलब यहाँ पे ऐसा कोई भी सेंस नहीं है इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन का, क्योंकि जहाँ पे सीट्स ज़्यादा होते हैं और एस्पिरेंट्स कम होते हैं उसमें एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होता है।